है। इसका मतलब इसको कब्ज तो ज़रूर हुई है, लेकिन एसिडोसिस या एल्कलोसिस ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये तापमान की दृष्टि से बिल्कुल सामान्य है। दोस्तों नमस्कार, आज हम एक बकरी के पास खड़े हैं। ये आपको बकरी दिख रही है, तीन महीने की प्रेग्नेंट है। कितने महीने की है? तीन महीने की ना, तीन महीने की ये प्रेग्नेंट है। और इसको प्रॉब्लम क्या है कि ये पिछले तीन दिन से कोई भी मेंगनी वगैरह स्टूल बिल्कुल पास नहीं कर रही, यानी इसको कि कब्ज़ की शिकायत हो गई है। अब ऐसे में हम क्या-क्या चेक करेंगे और कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, सारी बातें लेते हैं। तो देखिए, वो थर्मामीटर टेम्परेचर देख लेंगे नंबर वन कि भाई टेम्परेचर बढ़ा हुआ तो नहीं है। टेम्परेचर को चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। टेम्परेचर ले लो। और दूसरी जो चीज़ है, पकड़ के रखना, दूसरी जो चीज़ हमें देखनी है ना, वो देखनी है कहीं इसके पेट में पानी तो नहीं बोल रहा। ये टेम्परेचर लेते हैं जितनी देर, आराम से आराम से, जितनी देर मैं यहाँ से हिला के देखता हूँ, देखो यहाँ थोड़ा नज़दीक लाओ, यहाँ से ये लेफ्ट साइड है इसकी, तो लेफ्ट साइड से हम हिलाएंगे यूँ और गौर से सुनेंगे कहीं पानी तो नहीं बोल रहा, नहीं बोल रहा है। और इधर हल्का सा राइट से, क्योंकि प्रेग्नेंट है तो इधर से हल्का सा राइट से हिलाएंगे, ये पानी नहीं बोल रहा है। इसका मतलब इसको कब्ज तो ज़रूर हुई है, लेकिन एसिडोसिस या एल्कलोसिस ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा कि कोई इन्फेक्शन है या नहीं है। अगर मान लीजिए तापमान 103 से ऊपर आता है या 102.5 से भी ऊपर आता है, तो हम मानेंगे कि इसको इन्फेक्शन हो गया है, तो वहाँ पर हम इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट करेंगे। ठीक है, लेकिन अगर 102.5 से कम है, कितना आया है देखिए 102.4, इसमें दिखाइए 102.4 इसका टेम्परेचर आया है। इसका मतलब कि ये तापमान की दृष्टि से बिल्कुल सामान्य है। अब इसको इन्फेक्शन भी नहीं है। कोई अटपटी चीज़ खिलाई क्या आपने इसको? कोई अटपटी चीज़,
अटपटी तो की को है कोन ओ धान धून को पानी पाऊँ छाछ को।
छाछ और अनाज का यही देते हैं, मतलब अटपटी चीज़ कोई नहीं खिलाई गई है, यानी खाने की भी कोई हिस्ट्री नहीं। बाहर निकालते हैं क्या इसको या यहीं रखते हैं?
नहीं चराई में जाओ।
जाती है बाहर, तो बाहर घर जाती है तो कुछ भी खा करके भी आ सकती है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे? देखिए, अगर एसिडोसिस का डाउट होता तो हम मीठा सोडा, ये देखिए हमने मंगवाया है लेकिन अब इसको देंगे नहीं, क्योंकि अगर एसिडोसिस का डाउट होता तो मीठा सोडा, जो खाने का सोडा है, ये देखिए ये खाने का सोडा हम इसको देते, लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है एसिडोसिस की, तो ये नहीं देंगे। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, ऐसे में हमें चाहिए कि कोई डाइजेशन की कोई ऐसी चीज़ दी जाए, और डाइजेशन की चीज़ में अगर कोई गाभिन बकरी को ऐसी शिकायत होती है कब्ज की, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। देखिए, काला नमक देना, काला नमक जो है हमने ये मंगवाया इतना सा काला नमक, ये काला नमक बहुत ही अच्छा रहेगा ऐसे मामले में, बहुत ही बढ़िया रहता है। तो शुरुआत आप करें सिर्फ अकेला काला नमक ही इसको घोल करके पिला दें। कितना देना है? मात्र 10 ग्राम। 10 ग्राम काला नमक देने मात्र से ही ये ठीक हो जाएगी, ऐसा है। अगर नहीं होती है तो सेकंड टाइम हम क्या करेंगे, सुनना आप भी, सेकंड टाइम हम क्या करेंगे, काला नमक की जो दूसरी डोज देंगे उस दूसरी डोज के लगभग 2 घंटे बाद काला नमक जितना हमने दिया है 10 ग्राम, उसकी 4 गुना यानी 40 से 50 ग्राम हम इसको शुगर यानी चीनी पिलाएंगे। तो चीनी से और काला नमक से ये प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। इससे पहले ये ज़रूर देखेंगे कि इसकी डिवॉर्मिंग हुई है या नहीं हुई है। अगर डिवॉर्मिंग नहीं हुई है तो फेनबेंडाजोल की जो टेबलेट आती है, डेढ़ सौ एम जी की टेबलेट आती है फेनबेंडाजोल की, तो वो 2 टेबलेटें देंगे, क्योंकि इसका जो वज़न है वो 35 से 40 किलो के आसपास है। तो 2 टेबलेटें हम फेनबेंडाजोल की दे करके फिर ये काला नमक और शुगर वाला जो फॉर्मूला देंगे ना, तो क्लियरली इसे ठीक होना पड़ेगा। अगर इनसे ठीक नहीं होगी तो उसके बाद हम क्या करेंगे, डाइजेस्टिव बॉलस और जो डाइजेस्टिव पाउडर आते हैं उनको यूज़ करेंगे। अगर डाइजेस्टिव पाउडर जैसे एच बी स्ट्रॉन्ग हो गया, रूचा मैक्स हो गया, रूमी केयर हो गया, डाइजा मैक्स हो गया, वैसे हम पाउडर इसको बाद में देंगे। और उन पाउडर से भी अगर नहीं हुई ना, तो फिर भाई बंद के जो पाउडर आते हैं एक दो टाइम, क्योंकि ये ज़्यादा सीरियस नहीं है, जुगाली कर रही है कि कभी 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 जुगाली कर रही है, इतनी जो गंभीर बात नहीं है, कब्ज वाली ज़्यादा है, बाकी कभी कभी जुगाली कर रही है तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। स्टेप बाय स्टेप हमें दवा को बढ़ाना पड़ेगा। अगर इनसे भी नहीं हुआ तो फिर एक इम्पैक्ट डॉन पाउडर आता है, इम्पैक्ट डॉन, जो कि कब्ज के लिए बहुत ही शानदार है, बंद हो कब्ज हो कहीं पर भी, तो फिर हम इसको इम्पैक्ट डॉन 20-20 ग्राम सुबह शाम दिलवाएंगे तो क्लियरली इसको मींगनी आराम से लग जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। थोड़ा सा स्टेप लंबा था, लेकिन अगर आप इसको फॉलो करें पूरा तो जो कब्ज की शिकायत हुई है उसे आप बिल्कुल ठीक कर सकते हैं।